भाई और बेहनों, बोट बटोरने के लिए लुभावने उपायों का हस्र क्या होता है, वो अभी मद्दप्रदेश और राजस्तान में दिख रहा है, सरकार बदलते ही, अब वहाँ खाद के लिए यूरिया के ये कतारे लगने लगी, लाठिया चलने लगी, काले बाजार करने वाले मैदान में आ गए, करनाटक में लाखों किसानों की कर्ज माफी का वाइदा किया गया था, भाईयों बेनों ये सच्चा ही समझिये, करनाटक में अभी अभी कॉंग्रेस ने पिछले दरवाजे से सरकार बनाई, और कर्ज माफी का किसानों को वाइदा किया था लॉलिपॉप पकड़ा दिया था लाखों किसानों का कर्ज माफ होना था और किया कितना बताओं बताओं कितने किसानों को लाब मिला बताओं आप हैरान हो जाएंगे बताओं लाखों किसानों के ओ कर्ज माफि का बादा किया गया बोर्ट चुरा लिए गए पिछले दिरवाजे से चोरी रास्ते से सरकार बना दी गई और दिया कितनों को सिरफ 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 आट सो लोगों को आप मुझे पताओं ये ये कैसे बादे ये कैसे खेल ये किसानों के साथ कैसा धोका हो रहा है इसको आप समझे भाई ये बहनों जिनका नहीं हुआ कर्ज माफी तो नहीं हुआ लेकिन अब उनके पीछे पुलिस छोड़ दी गई हैं जाओ पैसे जमा करवाओ साथियों ततकाली के राजनीति इगलाब के लिए जो वादे किये जाते हैं जो फैसले लिए जाते हैं उनसे देश की समस्याओं का स्थाई समादान नहीं हो सकता कि 2009 के चुनाव से पहले क्या हुआ आप सभी उसके साक्षी है कि 2009 के चुनाव के पहले भी यह ऐसे ही लॉलीपाप पकड़ाने वालों ने करज माफी का वादा किया था देख भरके किसानों का करज माफी का वादा किया था मैं यहां जो किसाने में जल्ब पूछना चाहता हूं कि दस साल पहले 2009 में क्या आपका कर्ज माफ हुआ था क्या माफ हुआ था क्या आपके खाते में पैसा आया क्या आपको कोई मदद मिली क्या वादा हुआ था क्या नहीं हुआ था कि सरकार बनी थी नहीं बनी सी और फिर आपको घुला दिया गया और नहीं भुला दिया गया ऐसे लोगों पर भरोसा करोगे क्या यह यह लॉलिपॉप कंपनी से महलच करोगे क्या यह जुद बो ni глаз पर दोगे में वालों परज़ा करोगे क्या बाई यो बैनों आपको हराणी होगी तब 6 लाग करोड रुपीय का कर्ज किसानों पर था पूरे देश में 6 लाग करोड रुपीय का लेकिन माप करने की गोशना की गई वो कितने की हुई आपको मालूप है 6 लाग करोड का कर्ज था और चुनने के बाद सरकार बनने के बाद कैसी ड्रामे बाजी की गई कैसा किसानों की आख में दूल जोंकी गई यह आखड़ा खुद बोल देता है 6 लाग करोड के सामने कितनों रुपियों का कर्ज दिया गया माप कर दिया गया मालूम है आपको मैं बताओं याद रखोगे याद रखोगे यह लोग आ जाए लॉलीपाप पकड़ा लेके दुबारा याद कराओगे पक्का कराओगे 6 लाग करोड का कर्ज किसानों का और दिये कितने सिर्फ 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 साथ हजार करोड कहां 6 लाग करोड और कहां साथ हजार करोड इतना ही नहीं दिया वो भी किसको दिया जब CAG का रिपोर्ट आया तो पाया गया कि उसमें 35 लाख बहुत बड़ी रकम इन 35 लोगों के घर में ही गई और वो न किसान थे न कर्ज था न कर्ज माफी के हकदार थे ये रुपिया आपका गया के नहीं गया ये चोरी हुई के नहीं हुई जिनका कर्ज माफ हुआ भी उनमें से भी लाखो को सर्टिपिकेटि नहीं दिया गया जिसके चलते उसका ब्याज चड़ता गया और बाद में उस बेचारे किसान को कर्ज ब्याज समय देश्टना देना पड़ा यह पाप इन लोगों ने किया है भाईयों बहनों यह लोग दुबारा भी कर्ज लेने के लायक नहीं रहे उनको शराप पे पांच जाना पड़ा प्राइवेट पे कर्ज लेने जाना पड़ा मेंगे रुप्यों से कर्ज लेना पड़ा ताथ यो इस प्रकार की कर्ज माफी का लाब किसको हुआ कम से कम किसान को तो नहीं हुआ इसलिए मेरा अग्र होगा कि कॉंग्रेस के इस जूट और बैमानी से सतर्क रहे याद रखिए कि कॉंग्रेस की सरकार ने तो स्वामी नाथन आयोक की सिफारस तक को लागू नहीं किया था कॉंग्रेस के चलते ही किसानों को लागत का डेड़ गुणा मुल्य देने की सिफारिस वाली फाइल बरसों तक यह कॉंग्रेस वाले उस पर बैठ रहे थे बैठे वुए थे निकालते नहीं थे अगर कॉंग्रेस ने अपने जमाने में आज से ग्यारा साल पहले अगर स्वामी नाथन कमिशन को स्विकार किया होता लागू किया होता लागत का डेड़ गुणा दाम किसानों को देना तै किया होता तो आज मेरा किसान करजदार होता ही नहीं उसको करज की जरुरती नहीं पड़ती लेकिन आपका पाप आपने उस फाइल को दबा करके रखा किसान को दाम नहीं दिया MSP नहीं दिया किसान परबाद हो गया करजवार हो गया यह आपके पापों का प्रणाब है इस फाइल को बाजब सरकार ने बहार निकाला और दान सहीद 22 फसलों का MSP लागत का डेड़ गुणा तै किया गया भाई और बहनों ऐसे अनेक काम है जो बीते चार वर्सों से किये जा रहा है जो छोटा किसान है उसको भी हमारी सरकार बैंकों से जोड रही है मंडियों में नया इंफासेक्टर नवी सुविदाएं अब तयार हो रही है तक्निक के माध्यम से मंडियों कब अब तयार किया जा रहा है नये कोल्ड स्टोरेज मेगा फुड पार्क उसकी भी चेन अब तयार हो रही है साथियों किसान की फसल से लेकर उद्योगों के लिए जरूरी आदुनिक इंफासेक्टर भी यही सरकार तयार कर रही है पुर्वान चल की बहतर कनेक्टिविटी के लिए बीतेज साढ़ेज चार वर्स में अनेक काम पूरे हो चुके हैं और अनेक प्रोजेक्स आने वाले समय में पूरे होने वाले हैं पुर्वान चल एस्प्रेस वेपर काम तेज गती से चल रहा है पिछली बार जब मैं गाजीपूर आया था तो ताड़ी घाट गाजीपूर मौँ रेल रोड पूल का सिलानास किया था मुझे बताया गया है कि जल्द ही ये भी सेवा के लिए तैयार हो जाएगा इसे पुर्वान चल के लोगों को बिल्ली और हावडा जाने के लिए एक वैकल्पिक रास्ता मिलेगा